हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी के Educational Study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, SSC MTS havaldar exam 2023 परीक्षा आपके 2 मई से शुरू होने वाली है और 19 मई तक चलेगी। तो 2 मई से 19 मई वाला पेपर आपके लिए लेके आ चुका हूँ, जहाँ पे हम प्रीवियस ईयर पेपर कवर करेंगे। देख लो, ऐसा पेपर आता है, यही प्रश्न आएगा SSC MTS havaldar exam 2023 में। तो जिन भी दोस्तों की 2 मई से परीक्षा शुरू है वो सभी साथी इस वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, फ्रैंक व्हिटल निम्न में से किस आविष्कार से संबंधित है? Frank Whittle is related to which of the following in invention. तो देखिए दोस्तों, जो फ्रैंक व्हिटल है इन्होंने जेट इंजन का आविष्कार किया था। Correct answer option number 4 रहेगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में से किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता हो तो आप साथ साथ सभी क्वेश्चनों का राइट आंसर मेरे साथ कमेंट बॉक्स में बताते हुए चलेंगे। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का क्या नाम था? What was the name of magazine published by Mahatma Gandhi? तो गांधी जी के द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था Young India. Third number option इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि धन विधेयक से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? Which article is related to money bill. देखिए दोस्तों, धन विधेयक यानी कि मनी बिल है, इससे रिलेटेड है अनुच्छेद 110। Option number 4 will be the right answer. Next question में पूछा जा रहा है, राउरकेला स्टील संयंत्र डैश में स्थित है। Rourkela steel plant is located in, ये तो ये जो स्टील संयंत्र है ये ओडिशा में स्थित है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, रामसर कन्वेंशन किससे संबंधित है? Ramsar convention is related to, तो जो रामसर कन्वेंशन है ये आर्द्र भूमि संरक्षण यानी कि वेटलैंड कंजर्वेशन से क्या है, रिलेटेड है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भूटान की राजधानी क्या है? What is the capital of Bhutan? Capital of Bhutan के बारे में बात करें तो कैपिटल ऑफ भूटान हो जाएगी थिम्पू। आपको कमेंट करके बताना है कि काठमांडू किसकी कैपिटल है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर सभी साथी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ के लेखक कौन है? Who was the author of the book my experiment with truth? My experiment with truth इसके लेखक है Mahatma Gandhi ji. Option number 1 इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि गरबा नृत्य शैली संबंधित है, ठीक है। Garba is a dance form of, तो गरबा और डांडिया ये जो दोनों ही हैं वो गुजरात राज्य से क्या है, संबंधित है। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। वीडियो में टारगेट रखेंगे पूरे 1000 लाइक प्लस कंप्लीट करने का, और 1000 दोस्तों के बीच आप इस वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो प्रिपेयर की गई है। तो इस बात पे वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बनता है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से संबंधित है? देखिए दोस्तों, अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से रिलेटेड है आर्टिकल 29 अनुच्छेद 29। Second number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है त्रिपुरा की राजधानी क्या है? Which is the capital of Tripura. Tripura की राजधानी की अपनी बात करते हैं तो वो हो जाएगी अगरतला। ठीक है, त्रिपुरा अगरतला। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु है, minimum age required for becoming the prime minister of India is. तो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए जो मिनिमम एज है वो है 25 ईयर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सतलुज किसकी एक सहायक नदी है? The Sutlej is river is a tributary of. तो ये सहायक नदी है सिंधु नदी की, इंडस रिवर की। Right answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 5 से 11 निम्नलिखित में से किस पहलू से संबंधित है? Article 5 to 11 of Indian Constitution relates to which of the following aspects. तो ये रिलेटेड है आपके भारत की नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप ऑफ इंडिया से ये क्या है, रिलेटेड है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत के किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है? Which city in India is also known as the pink city. तो पिंक सिटी जयपुर को जाना जाता है जो कि आपके राजस्थान राज्य में क्या है, स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि पंचतंत्र किसने लिखा था? वो रोट पंचतंत्र। देखिए दोस्तों जो पंचतंत्र है वो किसके द्वारा लिखा गया था? तो जो पंचतंत्र है ये विष्णु शर्मा जी के द्वारा लिखा गया था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम क्या था? Lord Buddha real name was. तो भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम था सिद्धार्थ। सेकंड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन से वर्ष में संसद के दोनों सदनों की स्थापना हुई? In which year were the two house of parliament established. तो इनकी जो स्थापना हुई थी संसद के दोनों सदनों की वो वर्ष उन्नीस सौ बावन में हुई थी। Right answer option number third रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि कौन सा राष्ट्रीय उद्यान ग्रेट भारतीय एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है? देखिए दोस्तों ग्रेट भारतीय एक सींग वाले गैंडे के लिए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को जाना जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन कानूनी वाक्यांश मैंडमस यानी कि परमादेश किसका वर्णन करता है? तो ये वर्णन करता है वी कमांड यानी कि हम आदेश देते हैं, ये इसका वर्णन करता है, इसे डिस्क्राइब करता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है dash Miss World beauty pageant जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। Dash was the first Indian women to win the Miss World beauty pageant. तो कौन थी? तो ये थी आपके Reita Faria. Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है समाजवादी शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में डैश द्वारा जोड़ा गया। The word socialist was added in the preamble of the constitution of India by. तो इसे जोड़ा गया था बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा। Second number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत रत्न के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन थे? वो was the first recipient of Bharat Ratna. तो भारत रत्न के प्रथम प्राप्तकर्ता थे C Rajagopalachari. Correct answer option number B रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पीएम कुसुम का पूर्ण रूप क्या है? The full form of PM Kusum. तो इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान योजना। Second number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय संघ का सबसे दक्षिणी बिंदु है। The southern most point of India Indian Union is. तो इसका जो सबसे दक्षिणी बिंदु है वो है आपके इंदिरा पॉइंट। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जेलेना ओस्टापेंको किस खेल में प्रतिनिधित्व करती है? तो ये रिलेटेड आपके लॉन टेनिस से। Right answer option number four रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय संविधान के किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा? Which constitutional amendment act of Indian constitution added right to education as a fundamental right. तो शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा गया 86 संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे? Chairman of the drafting committee in the constitution assembly of India. तो कौन थे? तो ये थे doctor B R Ambedkar. Second number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत में सेना दिवस कब मनाया जाता है? When is army day celebrated in India. तो भारत में जो सेना दिवस है ये 15 जनवरी को क्या है मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है मेगस्थनीज किसके दूत थे? तो बात करते हैं मेगस्थनीज के बारे में, तो ये सेल्यूकस के दूत थे। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है मेरा खाता भाग्य विधाता किस योजना का नारा है? मेरा खाता भाग्य विधाता is the slogan of which scheme. तो ये स्लोगन है प्रधानमंत्री जनधन योजना का। ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? वो was the speaker of the first Lok Sabha. तो फर्स्ट लोकसभा के स्पीकर थे जीवी मावलंकर जी। तो आज की इस वीडियो में हमने प्रीवियस ईयर पेपर कवर कर लिया। आपने वीडियो को देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद प्लीज वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।